जहिंत फ्रेंग्स मैं प्रग्या आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूं आपके पनी चनल the history library में तो फ्रेंड्स आज हम क्या करने वाले हैं आज हम फिर एक बार level 3 के questions करने वाले हैं लेकिन ये level 3 के questions आज हम करेंगे मद्यकालीन भारत से हमने modern हैं इंडिया से हमने तीन पार्ट कवर कर लिये हैं अभी तक जिसमें कि आपके total 27 questions level 3 के मतलब level 3 से हमारा मतलब है बिल्कुल नए questions जो कि आपने अभी तक किसी book में या किसी भी previous year paper में sold paper में किसी में भी नहीं देखे होंगे लेकिन वो हमारे higher level के exams जो भी upcoming हैं उनके लिए बहुत बहुत important है और उनमें से आपके questions ये वाले जरूर कोई ना कोई से आएंगे ही आएंगे ये बिल्कुल sure है ये बिल्कुल sure short questions है कि इन में से definitely questions आएंगे ठीक है और इसी के साथ मैं आपको एक बार और बता देना चाहती हूँ अगर आप नहीं जानते हैं तो ये जो हमारा channel है सिर्फ और सिर्फ history के लिए बनाया है इसमें history के लावा दूसरे किसी भी subject से related आपको कुछ भी other stuff नहीं मिलेगा इसमें सिर्फ और सिर्फ history की बात होती है ठीक है दोस्तों तो चलिए फटाफट से बावरा किसे कहा तो यहां आपके देखिए चार options दिये गए हैं आपको रास्ट कूटों को प्रतिहार को विदेशी विदेशी वियापारियों को या हिंद के वियापारियों को ठीक है तो दो शासकों के बारे में आपको बोला गया है दो जगा और दो जगा आपको बताया तो कि यह सिंढेकता है तो कंफ्यूज करने के लिए ऐसा मैंने आपको यहहां पर दिया यह कुछिंस में खुद बनाती हूं इसलिए तो यह जो कहा था इने को बावर वो तो प्रतिहार शास कौ को डेकिने समर्थ आप DJIA को थोड़ा से बताती हुं यह प्रतिहार शास को Lapoda na 혹시 Kotaudracom? cry Hier डेकिन देख़े हैं दो वर्ड्शन आपको याद रखने में बावर्रों और BLHARA कौम थे प्रतिहार और BALHARA, BALHARA मतलब रास्ट कूट अब इनको याद घैसे करें तो देखिए यह से भी यह नवी साथ जा डिए कटेंच इसको इसको एसे भी याद रख सकते है कि रास्ट में बल और पिप गुट कुट कर भर रहा हैं तो बल हार आप इसको याद रख सकते है नेक्स कोशिन पर चलते हैं नेक्स कोशिन है हमारा तुरुष दंड किन से सम्बंदित था देखें कितने अच्छे कोशिन हैं यहाँ पर ठीक है तो तुरुष दंड किन से सम्बंदित था यह देखते हैं तुरुष दंड हमारा सम्बंदित था तरीके का कर तो गहडवाल जो शा सकते हैं उन्होंने एक तरीके का कर लगाया वता जिसको तुरुषदंड कहते थे ठीक है अब नेक्स्ट आया हमारा अंसाब था अंसाब क्या था अंसाब यहां पर आपको चार आप्शन से यह काई है आप वीडियो को एक बार पॉस्ट करक प्रसी तब इतिहास चला है लिखने का जो एक तरीका चला है वह अर्भों से चला है अर्बों में वंट्शावाली की जो रचनाएं होती ती उनको एंसाब कहा जाता था तो इसके लिए थर्ड का A option करेक्ट है में उसमारा कोशे सन करेक्ट नेकर से चलत aerospace है और इनके बारे में मैं आपको detail में भी बताओंग। मैं सिर्फ आपको answer देके नहीं छोड़ती हूँ, मैं आपको इंसे related facts भी बताती हूँ, मैं आपको additional information देती हूँ और ऐसे questions मैं आपके लिए यहाफे बनाती हूँ, ताकि आपके जाद ऐसे जादा चीजे cover हो सके, देखे, इसका सही option है द्रव्य परिक्षा, अब क्या पूछा गया था, यहाँ पर पूछा गया था, चौदवी शताबदी की बात हो रही है, और बात हो रही है मुद्रा प्रणाली और धातू शिल्प के सम्मन्द में, जिसमें जानकारी मिलती है तो वो मिलती है द्रव्य परिक्षा में, अब बाकी के जो है मैं उनके बारे में भी आपको बता देती हूँ, आप देखे जो पहला है मिफ्ता हुल फुजूला, यह क्या है यह एक शब्द कोश है, मतलब जिसको डिक्ष्णरी कहते हैं हम आज के टाइम में, और डिक्ष्णरी के साथ में इसमें द्यानी कुप्योग की वस्तूओं का वर्णन भी हमें देखने को मिलता है, जो नेक्स्ट है हमारा सुभूल अश्या, सुभूल अश्या एक यात्रा वृत्तान्त है, नहीं पूछा जाएगा, ठीके, नेक्स हमारा कोशन है, मक्तूबात था, मक्तूबात क्या था, तो मक्तूबात जो था, वो था हमारा सूफी संतों के पत्रों का संकलन, ठीके, नेक्स कोशन पर चलते हैं, नेक्स कोशन है हमारा, राजपूतों नगत वेतन के बतले भूमी अनुदान को बढ़ावा दिया था इस पस्टिकरण दिया गया है कि अधिनस्त सरदारों को तीन की गुणांक संख्या में गाउं का समू अनुदान में दिया जाता था तो देखे पहले तो ये बोला जा रहा है कि राजपूतों ने भूमी अनुदान को बढ़ावा दिया था तो ये विल्कुल सही बात है कि राजपूतों ने भूमी अनुदान को बढ़ावा दिया था ठीक है अब इन्हों ने देखिए यहां पर जैसे जे आरफ में हमारे कोशन्स आते हैं वैसे यहां फसादिया गया है कि अधिरस्त सरकारों को तीन की गुणांक संख्या में गामों का समों अनुदान में दिया जाता था मतलब तीन छे नौ बारा इस तरीके से तो यह गलत है अबäre ग Неrices अब की न चला होगा कि गुणांक में तो नहीं दिया जाते होंगे ऐसे तो पॉसिबल नहीं है कि एक डिया जाता हो गाए एक 2,3, कितने भी दिये जाते होंगे लेकिन ये बात सही है कि उनको गुणांक में ही दिये जाते थे तो पहले हम इसका आंसर कर लेते हैं इसका आंसर है ये सही है लेकिन आर गलत है तो सी इसका सही ऑप्षिन है और जो गुणांक में दिये जाते थे वो तीन की गुणांक में नहीं दिये जाते थे वो छे की गु पर चलते हैं बखर किस से संबंदित है अब देखे मैं आपको इसमें यह भी बताऊंगी कि यह भखर होता क्या था ठीक है तो बखर या बखर कुछ इस तरीके जो प्रेंशेशन जो भी होता हो अर्भी-फार्सी में कुछ अलग होते थे ठीक है तो यह क्या है आएए देखते और इसके डिटेल में आपको बताती हूं यह मराठाओं से संबंदित है और जो मराठाओं के इतिहास के अध्यान का जो स्त्रोत होता है मतलब जिसमें मराठाओं के बारे में बहुत जादा डिटेल मिलती है उसको हम बखर कहते हैं देखिए फ्रेंश कितना important important questions में आपको दिनों की महनत होती है यह मेरी कई दिनों की महनत है कई घंटों की लगातार महनत और उसके बाद ही आपको 15 मिनिट में मैं आपको इतने questions करवा पाती हूं तो अगर मैं इतने दिन की महनत आप लोगों के लिए कर रही हूं तो आपका भी फर्स बनता है कि आप वीडियो को मुझे दें आप लोग कमेंट बिल्कुल नहीं करते हैं आपको कुछ सेकेंड का काम है आपके लिए तो सिर्फ अगर आप मेरी इतने दिन की महनत के लिए आप कुछ सेकेंड का भी टाइम अपना लाइक करने के लिए शेयर करने के लिए या कमेंट करने के लिए भी नहीं तो जस्टिफाइब नहीं होगा इस ठीक है चलिए नेक्स चलते हैं नेक्स है हमारा जर्मन यात्री मैंदेल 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 स्लो किस दोल्ट मुगल शयसन के कालं में भारत अया लेकिया हम इटली वगयर év жизни अव्य उनके पाले में आयर में आपको 되는 में मेंदेल स्लो नेक्ट्स हमारा वाल आदो तो गनिमा क्या था यहां आपको options दिये गए हैं तो क्या था गनिमा गनिमा होता था शत्रूओं से प्राप्त संपत्ति अब देखिए यहां मैं आपको बहुत important बात बताने वाली हूँ ध्यान से सुनिएगा इतने additional facts आपको कहीं किसी भी channel पर नहीं मिलेंगे गैरंटी के साथ बता रही हूँ इतना deeply आपको कोई नहीं पढ़ाएगा मैं सिर्फ आपको कोशेन ही नहीं कराती हूँ उनके साथ उनके additional facts भी देती हूँ चाहें तो आप कहीं भी चेक कर लीजेगा इतना detail मैं आपको कहीं नहीं बता जाएगा देखिए अब मैंने बात किया आप से शत्रू से प्राप्त संपत्ति अब शत्रू से प्राप्त संपत्ति कैसे होगी शत्रू से तभी प्राप्त होगी ना जब उस पर आखरमन किया जाएगा युद किया जाएगा और उसके बाद लूटा जाएगा महा का धन तो जो युद में जो लूट का भाग होता तो उसको क्या कहते थे हम normally खुम्स कहते थे अब यह खुम्स और गनीमा में difference क्या है देखिए गनीमा वो है जो पूरा लूटा जाता था जो जितना लूट लिया वो सब एक तरीके से गनीमा कहलाता था ठीक है अब यहां जो एक बटा पाँच भाग खुम्स के रूप में खल में बढ़ता था कि 20 परशेंट रखना है याटी परशेंट रखना है बट ओवर ओल इसको खुम्स बोल दिया जाता है लूटे हुए धन को ओवर ओल भी इसको खुम्स आपको पढ़ने को मिलेगा लेकिन अगर हम और डेप्थ में जाएंगे तो यहां इसको गनीमा कहते है तो यह याद रखिएगा यह आपको कहीं भी कोई टीचर आपको इतने असानी से यह बताएगा नहीं इतनी बारीक चीज़ है नेक्स कोशिन पर चलते हैं नेक्स कोशिन है हमारा अरगो दुआरा निर्मित भारतिय उपमहद्वीप की पहली मस्जित थी बहुत ध्यान से को पढ़ीएगा मैं फिर दूबारा से आपको बोल रही हूं बहुत ही द्यान से कोशिन को पढ़िएगा वीडियो प् 아व अंसर देने की कोशिष कीज़ेगा अब आपके दिमाग में जो आंसर आ रहा होगा डेफिनेटली वह आ रहा होगा आपके दिमाग में कुवत खुल इसलाम मस्जिद बट फ्रेंच इसका सही आंसर है देवल की जामा मस्जिद ठीक है देवल की जामा मस्जिद या बंबु और की भी तरीके से इसको बोल सकते हैं ठीक है तो और दूसरी बात अब देखे यहां उप महाद्वीप की बात हुई है या भारत की नहीं पूछी गई है पूरे भारती उप महाद्वीप की पहली और किसके द्वारा अर्बो द्वारा तो वो देवल की जामा मस्जिद थी ठीक है अब देखे मैं आपको एडिशनल फैक्स बता देती हूँ जो सल्तनतकाल की पहली मस्जिद थी कौन सी कुवतुल इसलाम मस्जिद यह आपने पढ़िए कि सल्तनतकाल की पहली मस्जिद है ठीक है तो पहली बात तो यह भारत में भारती उपमादवीब की बात इसमें नहीं आती फिट नहीं होती है किस ने बनाई थी कुतुब उद्दीन एबकने ठीक है धाई लाग कुकू मैंने याद कर वाय था आपको शौट ट्रिक में अगर याद होगा तो इसलिए मने शौट में लिखा है कुकू तो सलतलत काल की प इसलामी पद्विती की पहली मस्जिद थी तो देखिए कुछ माइनों में ये भी पहली मस्जिद है ये भी पहली मस्जिद है और ये भी पहली मस्जिद हो ठीक है और ये भी पहली मस्जिद है तो ध्यान रखेगा इन चीज़ोंगा ठीक है बहुत बारीक चीज़ों होती ह और यही एक्जाम में हमारे मार्स कट करवा देती हैं नेक्स हमारा कोशन है आयू दवन्ष का संस्थापक कौन था भी आयू दवन्ष किसके सामकाली इंतालग बक्का बाया था नॉमली हमने आयू दवन्ष के बारे में सुना ही नहीं है आप मेंसे 50% कम से कम ऐसे आयू दवन्ष के बारे में सुना ही नहीं होगा तो इसका जो सही आंसर है वो है वज्रयूद अब मैं आपको बता देती हो इसके बारे में वज्रयूद के बारे में कनौज पे जब यशो वर्मन का शासन था उससे लगबग दो दशक बार दो दशक मतलब लगब 20 साल इसका संस्थापना जो की थी से क्या है यह आयू दवन्ष की ओके तेकिए मैं बोलते भी माइंड से स्लिप होता है तो यह साथ सो सत्तर से आठ सो दस इसवी के बीच में था अब लास्ट में एड़ लास्ट पॉइंट चक्रा युद के ने धर्मपाल के अधिनता स्वी कार रहे थे और लास्ट में बिल्कुल लास्ट में नागभट सेकिंड ने इन दोनों के पूरा ग्रूप को हटा कर मतलब यह मिल गए थे ना जब आधिनता स्वी कार काली तो धर्मपाल और चक्रा युदू दूनों एक तरीके से एक साथ लड़ रहे थे तो नागभट ने इन आपको दिया गया है गुप्त शासन काल के बाद लगभग 450 वर्षों तक शुद्ध सोने के सिक्के जारी नहीं किये गए और इस पस्टी करण दिया गया है कि गुप्त काल के बाद सबसे पहले कल्चूरी शासक गंगदेव कहीं कहीं आपको गंगे देव भी मिल सकता है ठी क्या यह सही है कि गुप्त शाजसन में तो बहुत सारे सोने के सिक्के बनाए गए गए थे क्या उसके 450 वर्षों तक शुद्ध सोने के सिक्के बने ही नहीं थे ये सही बात है ठीक है अब ये जो दूसरी बात कही है ये भी ठीक है जो सबसे पहले मतलब गुप्तर शासकों के बाद जो सबसे पहले शुद्ध सुने के सिकों का प्रमान मिलता है प्रमान की बात उरी है यहां पर ठीक है जो प्रमान मिलता है वो मिलता है कल्चूरी शासकों का ठीक है और कल्चूरी शासक में गंगे देव का तो यह याद रखेगा तो इसमें दोनों ही ठीक है ठीक है तो यहां पर एक बार मैं आपको ऐसे कर देती हूँ, अगर आपको स्क्रीन शॉट लेना हो, तो आप ले सकते हैं, नेक्स कोशिन पर चलते हैं, नेक्स कोशिन है हमारा, निम्ने में से कौन सी भारतिय बंदरगा थी, चलिए आजाएए, वापस से हम इसको स्क्रीन को छोटा करते हैं, अपना पूरा कॉशिन एक बार में देखते हैं, कौन सी बंदरगा भारतिय थी, देखिए, यहापे आपको नाम दिये गए हैं, कुलम्माली, चाउल, कुलहातू, और अबुल्लाह, देखिए, यह जितने भी कोशिन्स हैं, यह सारे जो सल्तनत काल या जिसको आप कह सकते हैं, मध्यकाल जब स्टार्ट हो रहा था, यह उस पीरियट के सारे कोशिन्स है, तो आप यह मत सोचेगे कि मैं कौन से टाइम की बात कर रही हूँ, कौन से टाइम की बंदरगाएं पूछ रही हूँ, ठीके, तो यह जो बिलकुल हमारा स्टार्टिंग पीरियट है, मध्यकाली कोलम, कोलम से आप याद रख सकते है केरल, ठीके, और चाउल कहा था, हमारा चाउल था महरास्ट्रा में, जहां तक मुझे यादा रहे, चाउल महरास्ट्रा में था, तो यह दो तो हैं हैं, तो डेफिनिटली वन एंड टू इसका सही आंसर है, तो कोलमाली और चाउल, यह दोनों हमारे इंडिया में हैं, और यह जो कुलहातू और अबल्ला है, यह हमारे बाहर थे, नेक्स कोशन पर चलते हैं, इसका अंसर आपने हाला की देख लिया है, पट, हो सकता है, भी बहुत उने नहीं देखा हो, नेक्स कोशन हमारा है, दसवी से बारवी शताबदी में, किस प्रकार के नगरों को सकंदवार कहा गया है, देखें, पहली बात तो मैंने आपको यही बता दिया, कि सकंदवार नगरों को कहा जाता था, अगर मैं टारेक लिए पूछ लेती, कि सकंदवार किसे कहा जाता है, तो पहले तो आपको यह बताना पड़ता है, कि नगरों क शेत्र तो जो सेनिक छावनिया जिन एरियों में बनी वी होती थी उनका मितलब प्रशिक्षण भी होता था वो रहते भी थे उसको ही सकंदवार कहा जाता था आए इसके मतलब उस टाइम में अलग अलग जैसे होते थे पत्तन वाले नगर अलग होते थे व्यापारिक केंद्र अलग होते थे धार्मिक महत्तुके दृन्गरों वह स्कंदवार कहा जाता है एस द्वारायों जैन–qualified के लिए साक्षे में, जैसे बोला जाता है कि द्रम एitte शायसकते हैं और ना देने के सासाथ उतपीडन भी किया मतलब उन्हें परिशान भी किया उनके साथ बुरा व्यवार भी किया तो इसका जो सही option है जैसे कि मैंने आप से पहले भी काई वीडियो को pause करके आंसर देने की कोशिश किया खीजिए तो इसका जो सही आंसर है वो है बी पंडे पंडे लोगों ने जन्म मतावलंबियों को का उत्पीडन भी किया था बाकी तीनों जो ये हैं यहाँ पर चालुक के परमार और राज्ट कूट इन तीनों ने ही उनको सन्रक्षन दिया था ठीक है उत्पीडन नहीं किया था बलकि इनको सन्रक्षन दिया था नेक्स जलते हैं नेक्स्ट है हमारा शंकराचारे ने संसार के अस्तित्व को निम्न तत्वों पर आधारित माना यह मन नहीं है यह माना है ठीक एक बलो पर अधारित माना था तो यह पर हम माउप्षन लेते आजयरा यहां पर जाएगा माना तो आई देखते हैं आनंद चित्त और बंधन यह क्या क्या है और किसको इनों कॉ संसार का फ्रेश्ट माना था किस पर आधारित संसार का स्थेश्ट माना था तो इसमें से options देख लेते हैं one two and three मतलब c option इसका correct है next जलते है next question है हमारा matching वाला देखिए मैं आपके लिए बहुत अच्छे words लेके आई हूँ और मैंने matching में इन words को इसलिए डाला है कि अगर मैं question frame करती इससे तो इस अकेले question से चार question frame हो जाते हैं आपको quantity पचास में बहुत easily दिखा सकती थी ऐसे ही questions को एक एक question अलग बना के लेकिन मैं चाहती हूँ कम से कम question में कम से कम time में आप जादर से जादा कर सकें ठीक है तो देखिए यहां आपको words दिये गए मगाजी सीरत मनाकिब और मलफुजात ठीक है त से जादा मुझे लगता है आप में से 80% students ऐसे होंगे जिन्होंने ऊपर के तीन words सुने ही नहीं होगे ठीक है और exams में हमारे ऐसे ही question आते हैं चलिए आईए देखते हैं क्या इसका सही है मगाजी कहते थे युद्वृत्तांत को मतलब जो ये अरब होते थे ये जो तुर्क ह करते थे उनका जो युद्व का पूरा वर्लन किया जाता था उसको मगाजी कहते थे ठीक है next सीरत सीरत कहते थे हजरत महमत का जीवन व्रत्तांत मतलब जैसे आप नॉमली इसको याद रख सकते हैं बहुत ईजली आद हो जैगा जैसे हम कहते कि उसकी सीरत कैसी है कि सूरत प ऐख याद भी कर सकता है next है मनाकिब मनाकिब है मद्यकालीन प्रशास्ति आप देखे इसको कैसे माद्यकालीन ठीक है और किब से आप किताब याद रख सकते हैं मध्यकालीन किताब मैं क्या थे बहुत सारे राजा हुए, बहुत सारे सुल्तान हुए ठीक है तो ये सुल्तान जो हुए कोई भी अगर किताब लिखे तो क्या लिखेगा तो 90% तो वही लिखे जाती प्रशäστी है तो मद्यकालीन किताब मतलब मद्यकालीन प्रशस्ति आप इस तरीके से याद कर सकते हैं मैं यह आपको याद करने के तरीका बता रही हूँ अगर आप नॉमली याद कर सकते हैं तो आप याद कर लिजेगा नेक्स्ट है हमारा मल्फुजाद, तो मल्फुजाद सूफी संतों की जो उक्तियां होती थी, मतलब जो जैसे वो क्या कहते थे, उनका क्या कहना था, उनका दर्शन क्या था, वो क्या सजेस्ट क्या करते थे, वो उसको मल्फुजाद कहते थे, तो इसका D option correct है, नेक्स्ट है ह हमारा question है बहुत important question है हमारे net Jrf के लिए तो बहुत ही जादा important है और उसके पाद PGT और ISPCS में अप्र में बहुत पूछय जाते हैं कोशन है हमारा किसने कहा हिंदू के घ्यान के भंडार में मोती भी और कंकड भी और इन दोनों के भी चंतर करपाना कठिन है यह आपको चार नाम दिये गए हैं लेकिन इन में से जो सही ऑप्षिन है वो है अलबरुनी ठीक है फ्रेंट्स ये कोशिन आपका देखिए फिर से ये पुराने वाला आ गया कुछ प्रोब्लम होगी इसमें ये आपका मॉडन इंडिया से आ गया है बट बाइदे वे ये हमारा गांदी जी था ये पता नहीं बार-बार क्यों आ जाता है कोशिन इस कोशिन को कुछ जादा लग आप अधूजों इसाल में जाइव हो गया है कि मैं एक्जाम में आऊँगा तो ठह लिए ठोले नेक्स को सब्सक्राव मेरा चंपू शली में चंप से पूछा गया है कि तो आंसर करने की कोशिश कीजे इसके कर लिए इसका जो सही option है वह है कविता के साथ गद्य के प्रियोग दे कि पहली बात तो चंपू शैली को आप अगर चंपू काव्य याद रखेंगे तो आप हमेशा याद रखेंगे कि यह काव्य था यह गद्य था ही नहीं पहली बात ठीक है तो यह वाला तो पूरा ही गलत दिये जाते थी मतलब जैसे आगर आप कोई कविता लिख रहे हैं उससे रिलेटेड आप कुछ बात कहने लग जाएं एक दो लाइन में बीच में आसे आपने दो चार लाइने बोल दी उससे रिलेटेड यह उसको समझाने के लिए तो उस तरीके से ठीक है तो यह भी इसी यह बही है ये जो नगत वेतन के बदले जो गूम्य अनुदान दिया जाता था ये और उसूप तो जीविता किसे कहा जाता था नगद वेतन के बदले दिये जाने वाले भूमी अनिदान को फिरंट्स आपको दिख रहा है ना मैंने कितनी महनत किये इसमें तो आपका भी कुछ जिसको कहते है मॉरल ड्यूटी बनती है तो आप देखिए अगर आपको वाकर में लग रहा है आप लोगों को कोशन कैसे लग रहे हैं या मुझे और क्या इंप्रूब्मेंट करना आप लोगों के लिए ठीक है और साथ के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूला कीजे क्योंकि ये भी ये हमारे लिए एक मोटिवेशन होता है जो कि देखिए हर किसी को ज़रूरी हो शेयर कोशन है करना वरत्मान राजय सभा की भाती में किसमे रत्त एक वर्श कुस Сदस से बदलते थे में पहले और दूसरी सदस से बदने की बात कोती है तो एक तिहाइस बदलते हैं थे इसलिए इसलिए प्रैकेट में लिखा गया है कुछ तो यहाँ देखिये ब करने के कोशिश की जिए किस में ऐसा किया जाता था तो यह किया जाता था सभा में सदसे तो तीन वर्ष के लिए होते थे लेकिन प्रत्त एक तिहाई सदसे जिसको आप एक तरीका से रिटायर भी कह सकते हैं बतला बदल दिये जाते हैं थे बदल दिये कैसे जाते होंगे IES की रिटायर ही होते हूं जैसे आज के time में हमारी राजय सबा में होते हैं ताइम ईशिए हैं जैसे पास साल में या तीन साल में यह डिफरेंस है और कितने प्रतिशत सदर से बदलता उसमें भी देफरेंस में इसमिलर है तो बहुत अच्छा कोशिंग है यह यह आंसर गलते हैं नागरम में नहीं होता था सभा में होता था ठीक है इसका B option correct है यह आंसर पर मठ जाएगा next हमारा question है दसवी से तेरवी शताब्दी के दोरान मंदिर केंदर थे तो किस चीजों का वो केंदर हुआ करते थे दसवी से तेरवी शताब्दी के बीच तो पहले यह ध्यान लगिए है वह है उप्रोक्त सभी ठीक है यह सही option है ठीक है अब देखे शिक्षा का और व्याकरण का तो आप मानी सकते कि खगोल शिक्षा और व्याकरण तो हो गई होगा लेकिन यह बहुत इंट्रस्टिंग है कि उस समय में जो मंदिर थे ना वो रिन देते थे मतलब ब्याज पे पैसा देते थे और कि वो पैसा देते थे तो इसी तरीके हमारे राजवन्ज थे उनके जो मंदिर हुआ करते थे तो बेसिकली अगर हम देखे उस समय के जो मंदिर वगएरा थे बहुत बड़े थे तो उसमें चारो ही चीज़े इंपोर्टेंट अब हमारे दो लास्ट के कोश्चिंस बचे हैं चोल काल में वलंगई और इडंगई नि चोल गाल में वलंगई और इनगई निम्ण में से थे तो देखेज बड़े हाथी थी जातियां ऑब देखें अनसर अपने देख लेंदेखं़े वे घेल नवी बता के दो तो एक करते हैं वादवें इन क्या था आतैनी हैं नहीं बाता हम सुम्हा धाया क Вы f também a ये जो फती हैं कि दाइे हम धाया हाती हैं इन ये आते हैं मेधायादथ के या फ़ेस्ट होती थी करिशक या थे लेकिन इनको हीन समझा जाता मतलब इनका इस तरणा नीचा समझा दाथा था तो दाएं हात के और बाएं हात के जाते इस तरीके से थी आपको हर कोशिश में एडिशनल इंफोर्मिशन मिले और एक भी कोशिट ऐसा न हूब आता है यह बिंगा मतलब हमारा मैंने चाहती है यह सारी मैंने को विख्ष दी है और इसका मिरत शंजी नम धनिक और रिपावली है शेमेंदर की तो डिए का टू एक मिनट इसका आंसर है यह यह करेक्ट है बल्कुल तशारूप है हमारा हलायुद और हमारा यह है श्विमेंद्र रपावली है धनंजेगी ठीक है तो यह हमारा आप्शिन बल्कुल करेक्ट है यहाँ पर 4123 तो 4123 यह हमारा करेक्ट आप्शिन है फ्रेंट्स इसका कन्फ्यूजन दूर करते हैं अब मैं आपको श्योर वाले बताती है यह आंसर आपका नीचे जो लिखावा है वो पहले वाले कोशन की तरह कुछ गलत है तो यहाँ देखिए अभी मैं आपक की थी ठीक है जो रिपावली मैंने शिमेंद्र की पहले बताई थी वही करेक्ट थी और वही प्रॉब्लम होती है टाइपिंग मिस्टेक होती है तो सब गलत होता है लेकिन मैं इस चीज का बहुत ध्यान रखती हूं ताकि यह ना हो ठीक है तो यह आप्शिन इसका करेक्ट लेवल इंडिया के आपको कोशेंस चाहिए आगे के लेवल 3 का पार्ट 2 चाहिए या आपको मॉडर्न इंडिया का पार्ट 4 चाहिए आप वो मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताईएगा तो मैं नेक्स वीडियो उसी की अपलोड करूंगी और इसके अलावा मैंने आप आपको शॉर्ट्रिक्स भी दी हुई हैं बहुत सारी और आपका इंडिया में फी मैंने लेवल 3 के कोशेंस डाले वह यह सारे ही कोशेंस देखिएगा शॉर्ट्रिक्स भी आपके लिए बहुत इंपॉर्ट्न रहेंगे आप उन्हें भी चेक किजःगा प्लैलिस्ट में ज जाके चेक कर लिएजेगा उसके लावा आपको वीडियो कैसी लगी है बताना मत भूलिएगा आपको कुशन कैसे लगे ठीक है अब मैंने आपको आज 30 मिनिट्स में 25 कुशन करवाए हैं 25 कुशन सर्फ कहने के हैं अगर आप ओवरॉल देखेंगे तो मैंने कम से कम आपको 30 प्लस कुशन करवा दिया 30 मिनिट्स में ठीक है तो चलिए आज के लिए इतना ही बहुत जल्द फिर मिलते हैं तब तक के लिए have a great day and also good luck for your exams